नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sports Fact में। मैं हूं अजय ठाकुर। टीम India और South Africa के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का आगाज हो चुका है। पहला मुकाबला दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में खेला गया और इस मुकाबले में भारतीय टीम को सात विकेट से करारी हार का सामना करना पड़ा। अब टीम जो है, भारतीय टीम और साउथ अफ्रीकी टीम, दोनों ही टीमों की नजरें जो है बाराबती स्टेडियम कटक की ओर गड़ चुकी है, जहां पर टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा मुकाबला खेला जाएगा रविवार बारह जून को। और इस मुकाबले से पहले Hardik Pandya को लेकर Gujarat Titans के हेड कोच ashish nehra ने भारतीय टीम मैनेजमेंट को बड़ी और अहम सलाह दी है। और ये जो सलाह उन्होंने दी है, इस सलाह को अगर भारतीय टीम मैनेजमेंट मान ले तो यकीनन इसका फायदा टीम India को लॉन्ग रन में बहुत ज़्यादा होने वाला है। अभी इसी साल के अंत में t20 world cup खेला जाएगा, इस लिहाज से Hardik Pandya को लेकर ashish nehra ने जो सलाह दी है वो सलाह आप सभी को भी सुननी चाहिए, साथ ही साथ टीम मैनेजमेंट को भी ये सलाह पर गौर करनी चाहिए। और सलाह उन्होंने जो दी है वो आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। दरअसल जो पहला मुकाबला खेला गया उस मुकाबले में Hardik Pandya ने सिर्फ एक ओवर जो है गेंदबाजी करी थी, अट्ठारह रन उनको पड़े थे उस ओवर में, तीन छक्के उनको लगे थे। और उसके बाद कप्तान ऋषभ पंत ने उनको गेंदबाजी के लिए दोबारा गेंद सौंपी नहीं, जिसके बाद मुकाबला कहीं ना कहीं जो है बैकफुट पर आ गई टीम India. और ये जब मुकाबला गवा दिया, इस मुकाबले के बाद ashish nehra ने टीम मैनेजमेंट को Hardik Pandya को लेकर एक अहम सलाह दी है। उन्होंने कहा है कि Hardik Pandya जो है उन पर गेंदबाजी के लिए चार ओवर गेंदबाजी के लिए दबाव ना बनाया जाए। अगर उन पर दबाव नहीं बनाती है भारतीय टीम मैनेजमेंट तो ये भारतीय टीम के लिए फायदा होगा, क्योंकि Hardik Pandya की जरूरत भारतीय टीम मैनेजमेंट को है और Hardik Pandya इस समय फिट हो चुके हैं। बल्लेबाजी के लिए वो टेस्ट cricket में भी फिट हो चुके हैं, लेकिन गेंदबाजी के लिए जो है उन पर दबाव नहीं बनानी चाहिए। एक दो ओवर कराएं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन चार ओवर जो है कोटे के टी ट्वेंटी में वो कराने का दबाव नहीं बनाना चाहिए। ashish nehra ने क्या कुछ कहा है वो आपको बताते हैं। तो ashish nehra ने कहा, चार ओवर गेंदबाजी का दबाव न डालें। ये एकदम साफ है कि टी ट्वेंटी विश्व कप में भारत को हार्दिक की सेवाओं की खासी जरूरत है, लेकिन टीम मैनेजमेंट हार्दिक को गेंदबाजी के पूरे कोटे के लिए धीरे धीरे तैयार करे। पूर्व पेसर ने कहा, इस फॉर्मेट में बतौर बल्लेबाज फिट होने के लिए हार्दिक में पूरी काबिलियत है, लेकिन अगर वो अपनी गेंदबाजी को बेहतर ढंग से नियंत्रित करते हैं तो ये टीम को अतिरिक्त फायदा प्रदान कर सकता है। आगे ashish nehra ने और बातें बोली है, तो उन्होंने क्या कुछ कहा है वो आपको बता देते हैं। तो भारत के टीम संयोजन को देखते हुए उन्हें हार्दिक की ज़रूरत है, क्योंकि भारत में कोई भी शीर्ष क्रम का बल्लेबाज गेंदबाजी नहीं करता। अक्सर हार्दिक का इस्तेमाल पांचवें गेंदबाज के रूप में किया जाता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। अगर वो फिट है तो हार्दिक को गेंदबाजी करनी चाहिए, लेकिन हाल ही में उसने चोट से उभर कर वापसी की है, वो पूरे IPL में खेला है। ऐसे में अगर उन्हें इसके लिए धीरे-धीरे तैयार करते हो तो ये बेहतर बात होगी। तो ashish nehra यानी कि Gujarat Titans के मुख्य कोच ashish nehra ने टीम मैनेजमेंट को hardik pandya को लेकर अहम सलाह दी है और उन्होंने कहा है कि वर्ल्ड कप पास ही है, इसी साल के अंत में खेला जाएगा और वर्ल्ड कप में भारतीय टीम के मद्देनजर hardik pandya की जरूरत है। तो ऐसे में hardik pandya पर गेंदबाजी के लिए दबाव न बनाया जाए। अगर गेंदबाजी के लिए दबाव नहीं बनाती है टीम मैनेजमेंट तो यकीनन इसका फायदा भारतीय टीम को पहुंचेगा। आप सहमत हैं या नहीं इस स्टेटमेंट से, ashish nehra के इस सुझाव से? कमेंट के जरिए हमें ज़रूर बताइएगा। और अगर नहीं सहमत है तो फिर आपके मन में क्या कुछ है hardik pandya को लेकर, ये आप ज़रूर हमें कमेंट करके बता दीजिएगा। और ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ इसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस करें। Thank you so much.